अस्सलाम वालेकुम, मैं आपका babloo lahori. आज मैं review करने वाला हूँ Dcode bold 3 को। काफ़ी डिमांड थी इसको देखा जाए। अब ये जो ब्रांड है Dcode, ये पाकिस्तानी ब्रांड है। इससे पहले भी ये फ़ोन बना रहे थे, बट इतनी कोई थरथल्ली नहीं इन्होंने डाली हुई थी जितनी अब इन्होंने एग्रेसिव एंट्री की है। तो काफ़ी डिमांड थी इस फ़ोन को देखा जाए। मेरे पास काफ़ी दिनों से पड़ा हुआ था, मैं इस फ़ोन को यूज़ कर रहा था और एक्सपीरियंस करने के बाद ही मैं आपको review देना चाह रहा था। तो आज के इस review में मैं आपको हर चीज़ क्लियर करने वाला हूँ कि ये ओवरऑल कैसा फ़ोन है, क्या आपको इस फ़ोन को लेना चाहिए या फिर नहीं। अब देखो इस फ़ोन की जो प्राइस है, एक ही वेरिएंट आता है six one two eight G B वाला, पैंतीस हज़ार रुपये इनवॉइस प्राइस है। discount के बाद कोई अराउंड इकतीस आठ सौ या बत्तीस के आसपास मुझे कॉस्ट किया ये फ़ोन। इसके ऊपर मैं क्लियर ओपिनियन ऐड करता हूँ आगे। बॉक्स में फ़ोन कंटेंट के साथ आपको एक सिलिकन केस मिल जाता है और अच्छी बात यह है कि हैंड्स फ्री भी रखी गई है बॉक्स में। इसका मैंने साउंड भी सुन के देखा है, मतलब सही है, अच्छे वाला साउंड है। और साथ में पंद्रह वाट का एक छुटकू सा अडाप्टर है, type A to type C data cable है और कुछ डॉक्यूमेंटेशन है। बट बॉक्स के बाहर एक इन्होंने हरकत वही की हुई है जो आजकल दूसरे ब्रांड भी कर रहे हैं, मतलब बारह जी बी रैम लिख दिया, असल में तो छः जी बी रैम है, लॉलीपॉप वाली को प्लस किया, बड़ा करके बारह जी बी। ये मिसलीड कर रहे हो आप कस्टमर्स को, तो ये चीज़ें नहीं होनी चाहिए। जो असल रैम है वो मेंशन करो बोल्ड करके। डिज़ाइन इस फ़ोन का हम पहले भी कुछ फ़ोन्स में देख चुके हैं, कुछ मतलब अलग से नहीं किया डिज़ाइन में, लेकिन स्टिल डिज़ाइन दिखने में अच्छा ही लगा है मुझे इस फ़ोन का। जो बिल्ड क्वालिटी है ना इस फ़ोन की, जो इन एंड फील है, बजट कैटेगरी के हिसाब से काफ़ी सॉलिड लगी है मुझे। एक तो बैक से ये ग्लास बिल्ड क्वालिटी है, तो होल्ड करते हुए ना थोड़ा सा प्रीमियम फील आता है। और दूसरा फ्लैट फ्रेम वाला बॉक्सी स्टाइल है, फ़ोन थोड़ा सा भारी फील होता है क्योंकि दो सौ बारह तेरह ग्राम के आसपास वेट है और प्रोफाइल भी फ़ोन की जो है ना थोड़ी सी थिक है, लेकिन बजट कैटेगरी है तो ये जो चीज़ें हैं ये बेरेबल होती हैं इस कैटेगरी में। कौन से गोरिल्ला ग्लास या किस ग्लास की प्रोटेक्शन है, ब्रांड ने इसके बारे में कुछ मेंशन नहीं किया। हाँ, प्री अप्लाइड पेपर प्रोटेक्टर जो प्लास्टिक वाला है ना वो मिल जाता है। साइड पे इन्होंने फिंगरप्रिंट सेंसर रखा हुआ है जो हर बार अच्छे से काम कर रहा था, और ऊपर वाली साइड पे सेकंड नॉइस कैंसिलेशन माइक भी है। जो सिम ट्रे है ये ट्रिपल कार्ड स्लॉट है, दो सिम के साथ आप मेमोरी कार्ड भी लगा सकते हो। और जो इसका हैप्टिक मोटर है ना वो नॉर्मल ज़ाहिर है बजट कैटेगरी है तो नॉर्मल वाइब्रेशन वाली है। डिस्प्ले क्वालिटी भी इसकी मुझे बेटर लगी है फॉर द price segment अगर देखा जाए। Six point seven eight inch का I P S display full H D plus के रेजोल्यूशन है। दूसरे जो बड़े ब्रांड्स हैं उनकी तरह सेवन ट्वेंटी पी वाली हरकत नहीं की इन्होंने, टेन एटी पी रेजोल्यूशन दिया और साथ में वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ है भाई। वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ को आप सेटिंग में से ऊपर नीचे एडजस्ट भी कर सकते हो, मतलब वेरिएबल आप सेलेक्ट कर सकते हो, थोड़ा बैटरी वाली साइड से एडवांटेज मिल जाएगा। तो मैंने वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ के ऊपर चलाया, वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ ये रियल वाला वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ है, चलाने में वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ वाला फील आता है। कुछ ऐसी जगह है जहाँ पे थोड़ा थोड़ा फील आता है कि यार मतलब नीचे चल रहा है ये सिक्सटी हर्ट्ज़ के ऊपर। ये जो मेरे वाला यूनिट है इसमें ऊपर वाली साइड पे ना मैंने एक पिन डॉट नोटिस किया है। अब ये हरकतें मोस्टली किट फोन्स के साथ होती हैं, किसी में शेड है किसी में डॉट है। बॉक्स पैक फ़ोन में मैंने इससे पहले कभी भी ये चीज़ एक्सपीरियंस नहीं की।
तो ऊपर वाली साइड पे पिन डॉट है, मे बी मेरे वाले यूनिट में हो, बाकी किसी में ना हो, बट भाई क्यों है मेरे वाले यूनिट में भी? तो ये जो क्वालिटी कंट्रोल है ना ब्रांड का, इसके ऊपर एक क्वेश्चन मार्क यहाँ पे डाल देती है ये चीज़। तो ब्रांड्स को ये चीज़ें देखनी चाहिए। तो बहरहाल जो भी है, उसके अलावा वीडियो वाचिंग जो एक्सपीरियंस है यूट्यूब के ऊपर मैं चला के देखा, बेहतरीन है। विंग एंगल्स वगैरह, डिस्प्ले के कलर्स वगैरह वहाँ पे कुछ नहीं है, प्राइस के हिसाब से एवरीथिंग परफेक्ट है। और वाइड वन एल थ्री है, नेटफ्लिक्स आपकी फोर एटी पी के ऊपर ही चलेगी। कुछ जो बड़े ब्रांड है वो वाइड वन एल वन दे रहे हैं, तो इस ब्रांड को भी थोड़ा सा देख लेना चाहिए था, लेकिन यह है कि फोर एटी पी में गुजारा कर सकती है आपकी नेटफ्लिक्स वगैरह भी। फाइव एटी निट्स की पीक ब्राइटनेस है, आउटडोर में यूज़ किया, I P S panel mostly Tez light के अंदर थोड़ा बहुत सफ़र करते हैं, तो उतना ही है, कोई मसले वाली बात नहीं है, विजिबिलिटी बेहतर रहती है। और जो स्पीकर क्वालिटी है, बॉटम फायरिंग सिंगल स्पीकर है इस फोन में, तो एक सिंगल स्पीकर की जो लाउडनेस होनी चाहिए बिल्कुल वैसे ही मिलती है, कोई भी बहुत ज़्यादा बेसी साउंड नहीं है, एक फ्लैट टाइप का साउंड मिल जाता है। एक और जो मुझे प्लस पॉइंट लगा ना इस फोन को यूज़ करते हैं, वो मीडियाटेक हीलियो जी नाइन्टी नाइन का चिपसेट है इस फोन का, जो इस प्राइस कैटेगरी में जो दूसरे बड़े ब्रांड्स हैं ना, वो उनकी सुई जी एटी फाइव पे या जी एटी एट पे E M M C storage के साथ अटकी हुई है। यहाँ पे Dcode ने और जो वीगोटेल ब्रांड है, ये दोनों लोकल ब्रांड है पाकिस्तानी, इन्होंने जी नाइन्टी नाइन को फिट करके ना मतलब हैरान कर दिया, परेशान कर दिया उनको। और साथ में भाई यू एफ एस स्टोरेज लेके आता है, ये one two eight G B है। कंपटीशन में हमने वीगोटेल को दो सौ छप्पन जी बी भी देते हुए देखा है। RAM L P D D R four X वाली है जो मल्टीटास्किंग को भी बेहतर हैंडल कर लेती है। और परफॉर्मेंस अगर देखो तो डे टू डे यूज़ में बड़ा डिसेंट परफॉर्म करता है फ़ोन, टास्क अच्छे करवाता है, अटकता नहीं है, हैंग नहीं होता। हाँ, यूआई में स्क्रॉल करते हुए थोड़े बहुत जिटर्स वगैरह नोटिस ज़रूर हो जाते हैं, बट हैंग ही का या फ्रीज होने का इशू कोई नहीं है। और मैंने ना इस पर कुछ गेम्स ट्राई किए हैं, तो सबसे पहले मैंने पबजी खेली है, स्मूथ बैलेंस विद अल्ट्रा, 40 एफ पी एस तक का ये गेम प्ले मैक्सिमम देता है और अच्छा गेम प्ले था, काइंड ऑफ डिसेंट 40 एफ पी एस को हैंडल कर लेता है इसका जो हार्डवेयर है जी नाइन्टी नाइन। और मज़े की बात यह है कि हार्डवेयर वाला जायरो है, तो जायरो में भी कोई डिलेज नहीं है और डिस्प्ले का टच रिस्पॉन्स में भी मुझे कोई इशू नहीं लगा। हाँ, एक चीज़ मैं आपको क्लियर कर देता हूँ, ये बजट कैटेगरी का फ़ोन है। इस कैटेगरी में आपको जो फ्लैगशिप किट फोन्स मिलते हैं ना, उनके टच रिस्पॉन्स से इसके टच रिस्पॉन्स को आप कंपेयर नहीं कर सकते। ऑब्वियसली इसका उस हिसाब से नहीं है, बट हाँ कोई इशू नहीं है, इशू वाली बात नहीं है कि टच कहीं पे मिस करता है, टच कहीं पे अड़ता है, आपने फायर चलाया गोली नहीं चल रही, मतलब इस तरह के इश्यूज नहीं है। फोर्टी एफ एस का डिसेंट गेम प्ले पबजी पे भी निकाल के देता है, कॉल ऑफ ड्यूटी मोबाइल भी खेल के देखिए, मीडियम ग्राफिक्स के ऊपर चलती है, हल्का फुल्का कहीं पे फ्रेम ड्रॉप आता है जब थोड़ी सी इंटेंस गेमिंग होती है, लेकिन ओवरऑल एक decent game play for the budget segment आपको निकाल के दे देता है। उसके अलावा मैंने एसफॉल्ट नाइन गेम भी ट्राई किया कि जो कार रेसिंग की बड़ी पॉपुलर गेम है, उसमें यह है कि थोड़ा बहुत कहीं पे एफ पी एस ड्रॉप हल्का फुल्का या जिटर्स वगैरह नोटिस होते हैं, लेकिन ओवरऑल गेम प्ले वहाँ पे भी अच्छा निकल आता है। परफॉर्मेंस के साथ जो इस फोन की बैटरी है वो भी काइंड ऑफ सॉलिड है, क्योंकि बड़ी बैटरी है पाँच हज़ार एम एच की। मेरे वन ट्वेंटी हर्ट्ज पे कंसिस्टेंट रख के मैंने यूज़ किया रिफ्रेश रेट को, मेरे मॉडरेट टाइप के यूज़ में ये मुझे कोई आठ घंटे के आसपास स्क्रीन ऑन टाइम दे रहा था। आई थिंक ये काफ़ी बेटर स्क्रीन ऑन टाइम है। अगर आप ऑटो स्विच पे रखोगे रिफ्रेश रेट को तो आपको स्क्रीन ऑन टाइम और बेटर मिल जाएगा। एक दिन तो आपका आराम से निकल, निकल जाएगा अगर आपका हैवी यूज़ भी है, और अगर आपका लाइट यूज़ है तो डेढ़ दिन दो दिन तक इसकी बैटरी जा सकती है। एक चीज़ जो थोड़ी सी डाउन साइड मुझे लगी है वो है पंद्रह वाट का एक छुटकू सा चार्जर और पंद्रह वाट की चार्जिंग।
दूसरे कुछ बड़े ब्रांड है, वो बाकी साइडों से कट करके आपको तैंतीस वाट तक की चार्जिंग दे रहे हैं तो कंप्रोमाइज़ कहीं ना कहीं पे तो करना ही होता है इस फ़ोन में चार्जिंग को लेके। पंद्रह वाट की जो चार्जिंग है ना, मेरी टेस्टिंग के मुताबिक दो घंटे के आसपास इसको 98 परसेंट तक चार्ज कर देती है। अगर टू बी एग्जैक्ट बात करें 100 परसेंट की तो दो घंटे पाँच मिनट के आसपास टाइम है। तो चार्जिंग टाइम थोड़ा सा है कंप्रोमाइजेबल है, थोड़ा ज़्यादा है बट बैटरी बैकअप सॉलिड है। बाकी एंड्रॉइड थर्टीन के ऊपर ये आता है सॉफ्टवेयर तो बिल्कुल लेटेस्ट ही है और अच्छी बात मुझे ये लगी है कि ये सॉफ्टवेयर के साथ ना कोई छेड़छाड़ नहीं कर रहे, कोई एक्सपेरिमेंट नहीं अपनी यूआई का कर रहे। एक्सपीरियंस है सॉफ्टवेयर का काइंड ऑफ स्टॉक एंड्रॉइड वाला है, कुछ अपनी थोड़ी बहुत कस्टमाइजेशन जो है इनकी अपनी एक इक्का दुक्का ऐप है, तो कोई ब्लॉटवेयर भी नहीं है, कोई एड्स का इशू भी नहीं है, तो सॉफ्टवेयर एक्सपीरियंस काफ़ी क्लीन लगा है मुझे इस फ़ोन का। और हाँ, जो अपडेट्स वाला है वो ज़ाहिर है क्वेश्चन रहेगा, एक एक तो नया ब्रांड है, दूसरा मैंने भी कभी review नहीं किया, तो लॉन्ग टर्म इसका review मैं करूँगा तो फिर भी मैं आपको कुछ इसके बारे में बता पाऊँगा। तो अभी के लिए जो सॉफ्टवेयर एक्सपीरियंस है वो तो ठीक रहा है भाई। नेटवर्क रिसेप्शन इस फ़ोन का काफ़ी बेटर है, ड्यूल सिम आप चला सकते हो, सिग्नल्स उसके टनाटन आते हैं। जो कॉल क्वालिटी है वो भी काफ़ी बेटर है, ऊपर सेकंड नॉइस कैंसिलेशन माइक भी दिया हुआ है इन्होंने। और जो कॉल रिकॉर्डिंग है वो गूगल वाली आंटी वाली है, मतलब अगले बंदे को जिसमें नोटिफिकेशन चला जाता है ना वो वाली है। उसके अलावा फोर जी प्लस का जो सपोर्ट है नहीं है इस कैटेगरी में, किसी भी बॉक्स पैक फ़ोन में आपको नहीं मिलता। वैसे भी फोर जी एल टी के ऊपर जो स्पीड्स हैं वो काफ़ी मतलब सही आ जाती हैं। और नेटवर्क स्पीड शो करने की भी ऑप्शन इस फ़ोन में अवेलेबल है। डिस्प्ले सेटिंग में नेटवर्क जो स्पीड है उसको इनेबल करोगे तो स्पीड भी आ जाती है ऊपर। एन एफ सी का सपोर्ट इस फ़ोन के अंदर मिल जाता है आपको। वोल्टी ई जो वॉइस ओवर एल टी है वो भी अवेलेबल है। वाईफाई कॉलिंग का भी सपोर्ट इस फ़ोन के अंदर अवेलेबल है। ओ टी जी भी चल जाती है इस फ़ोन में। और जो कंपस वाला सेंसर है जो किबला की डायरेक्शन के लिए यूज़ होता है मोस्टली, वो भी अवेलेबल है इस फ़ोन में। देखो जो कैमराज हैं इस फ़ोन के बैक साइड पे तीन सेंसर आपको नज़र आ रहे हैं, काम का एक ही है पचास मेगापिक्सल, दो रेलू कटे हैं, एक मैक्रो वाला है एक सादे वाला है। उसके अलावा फ्रंट पे सोलह मेगापिक्सल की सेल्फी है। बजट के हिसाब से जो दूसरे ब्रांड ऑफर कर रहे हैं, कोई पाँच मेगापिक्सल सेल्फी, कोई आठ मेगापिक्सल, कंपैरेटिवली नंबर में उनसे बेहतर है। जो परफॉर्मेंस है इस फ़ोन की एक बजट कैटेगरी के हिसाब से जो आपकी एक्सपेक्टेशंस है ना उसी के आसपास इसकी परफॉर्मेंस घूमेंगे। कोई एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी कोई बजट कैमरा फ़ोन नहीं आप इसको रेट कर सकते। हाँ, डे टाइम के ऊपर कुछ सिनेरियोज में अच्छी फोटोज़ ले लेता है, कुछ सिनेरियोज में यह है कि थोड़ी सी डिटेल्स को सॉफ्ट भी कर देता है। और लाइट कंट्रोल एक्सपोजर थोड़ा सा कभी डार्क कर देता है, कभी थोड़ा सा ब्राइट कर देता है, थोड़ी ओवर शार्पनिंग, थोड़ा कंट्रास्ट वगैरह, इस तरह की चीज़ें ऊपर नीचे मिलती है। बट एक बजट कैटेगरी के हिसाब से जो टेक्नो इन्फिनिक्स टाइप के जो फ़ोन्स है ना वो जो ऑफर कर रहे हैं उनसे थोड़ा सा बेटर ही मैं इसको रेट करूँगा। और ये इसका फोटोग्राफी में सिनेरियो है और जो इसकी वीडियोग्राफी है बैक साइड पे ये टू के रेजोल्यूशन के साथ टेन एटी पी सिक्सटी एफ पे भी वीडियो बना लेता है। और ई आई एस नहीं रखा गया ना फ्रंट पे ना बैक पे, तो दुनिया काफ़ी हिल रही होती है और एक्सपोजर जो है ना उसका थोड़ा सा एडजस्टमेंट का ऊपर नीचे चीज़ें होती हैं। तो ये है कि बजट कैटेगरी में इस टाइम पे जो box pack phone maximum offer कर रहे हैं तो उसी हिसाब से अगर जज किया जाए तो कंपटीशन के हिसाब से थोड़ा सा बेटर ही परफॉर्म करता है। देखो ओवरऑल Dcode ब्रांड ने ये bold 3 phone price competition के हिसाब से बहुत अच्छा बनाया है। अगर आप ओवरऑल कंपटीशन को देखते हो, बड़े ब्रांड्स जो इस कैटेगरी में कर रहे हैं, इवन टेक्नो इन्फिनिक्स को भी इंक्लूड कर लो। और उसके अलावा जो कंपटीशन में वीगोटेल मतलब वीगोटेल है ना, उसने नोट ट्वेंटी थ्री से ज़्यादा अग्रेसिव प्राइस पे मैं समझता हूँ लॉन्च किया।
उसमें स्टोरेज बड़ी है, जायरो नहीं है। इसमें जायरो है, स्टोरेज छोटी है, पंद्रह वाट की चार्जिंग थोड़ा कंप्रोमाइज़ है। अब इस कैटेगरी में ना कुछ ना कुछ कंप्रोमाइज़ करना ही होता है, लेकिन ओवरऑल एक डिसेंट सा पैकेज है। अगर आपको काइंड ऑफ फोर्टी एफ की गेमिंग भी करते हो, हार्डवेयर टाइप का जायरो चाहिए तो प्रॉबेबली यही ऑप्शन है। बाकी question एक आ सकता है आपके माइंड में, यार Dcode जो ब्रांड है रिलायबल है, वर्थ it है, इस पर पैसे लगाने चाहिए नहीं लगाने चाहिए। देखो बजट कैटेगरी में जो पच्चीस तीस हज़ार रुपये ना आप हर उस ब्रांड पे लगा सकते हो जो अच्छे फीचर ऑफर कर रहा है। तो इस टाइम पे सेम स्टोरी है इस फ़ोन की। तो ब्रांड वर्थ इतनी नहीं है बड़ी जिस तरह दूसरे ब्रांड्स की है, बट दूसरे ब्रांड कुछ दे नहीं रहे, ये एटलीस्ट आपको कुछ अच्छे फीचर दे रहा है। और इनका जो कस्टमर केयर नेटवर्क है अभी तक तीन मेजर सिटीज़ में है। इनके जो वारंटी कार्ड पे मेंशन है लाहौर, कराची और रावलपिंडी। उम्मीद है कि जैसे जैसे ये आगे मूव करेंगे चीज़ों को बेहतर करते जाएंगे, इस ये जो अपना कस्टमर केयर नेटवर्क है इसको भी एक्सपेंड कर लेंगे। बाकी जो चीज़ें थी मैंने आपको बता दी हैं। I hope कि चीज़ें आपको क्लियर हो गई होंगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब के साथ बेल आइकन दबा लेना। फ्यूचर वीडियो में मिलते हैं। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।